नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करें chief justice of India D Y Chandrachud ने मोदी सरकार की तारीफ़ की है। अब बोलेंगे तारीफ़ और वो भी मोदी सरकार की, वो भी डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने। क्यों आखिर इसकी बात करेंगे। आपको पता होगा हाल ही में तीन नए आपराधिक कानूनों में संशोधन किया गया, उन्हें संसद द्वारा पारित किया गया, उनमें बदलाव करके उसको लेकर डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने तारीफ़ की है सरकार की। बात करते हैं क्या, चीफ जस्टिस dy चंद्रचूड़ ने तीन नए आपराधिक कानूनों को ऐतिहासिक बताया। सीजेआई ने यह भी कहा कि भारत अपनी आपराधिक न्याय प्रणाली में अहम बदलाव के लिए तैयार हैं। ये बदलाव तभी सफल होंगे जिन जिन पर इन्हें लागू करने का जिम्मा है, यानी जो प्रशासक होगा जो लागू करेगा, अगर वो इसे सही ढंग से करेगा तो ये प्रभावी होंगे, सफल होंगे। सीजेआई के मुताबिक नए कानूनों ने आपराधिक न्याय के कानूनी ढांचे को एक नए युग में बदल दिया है। यह ऐतिहासिक इसलिए क्योंकि कोई भी कानून क्रिमिनल लॉ जैसा रोज़मर्रा की ज़िंदगी को प्रभावित नहीं करता। सीजेआई ने दिल्ली में एक conference India's progressive path in administration of criminal justice system में ये बातें कही है। कार्यक्रम में कानून मंत्री Arjun Ram Meghwal, attorney general R Venkataraman Ramani और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता मौजूद थे। तीनों नए कानून भारतीय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय साक्ष्य संहिता एवं इस साल एक जुलाई से लागू हो जाएंगे। ये एक जुलाई से इस बार लागू होने वाले हैं। इन कानूनों के बिल को संसद ने जो है 21 दिसंबर 2023 को पारित किया था। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, सवाल बन सकता है। 21 दिसंबर 2023 को पारित किया था। 25 दिसंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के साइन करने के बाद तीनों बिल जो कानून बन गए थे, 25 दिसंबर को कानून बन गए थे। ठीक है, उसके बाद बात करें साहब की, जो चंद्रचूड़ साहब की तीन अहम बातें, खास बातें क्या थी। आपराधिक, भारतीय आपराधिक न्याय प्रणाली ने हमारे सामाजिक आर्थिक परिवेश में हुए तकनीकी बदलाव के साथ तालमेल बनाए रखने के लिए संघर्ष किया है। न्याय प्रणाली ने समाज में होने वाले अपराधों के तरीकों को एक बार फिर से कल्पना की है, तरीकों की जो है एक बार फिर से इसकी कल्पना की है। तकनीकी और नए युग के अपराध के बढ़ते दायरे, जो अपराध करने और नेटवर्क बनाने के लिए डिजिटल का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें इन्हें जांच की स्थिति में नहीं रखा जा सकता। इन चीज़ों को अपराधों की जांच, सबूत और अभियोजन यानी प्रोसिक्यूशन के साथ साथ न्याय देने में चुनौतियाँ पेश की हैं। भारतीय न्याय सुरक्षा संहिता डिजिटल युग में अपराधों से निपटने के लिए एक समग्र दृष्टिकोण अपनाती है। सात साल से ज़्यादा सज़ा वाले अपराधों के लिए तलाशी और जब्ती की ऑडियो विजुअल रिकॉर्डिंग और अपराध स्थल पर एक फॉरेंसिक विशेषज्ञ की मौजूदगी तय करती है। तो ये है जो ये कानून थे और ये ट्रायल के बाद ये कानून हो गए। गंभीर अपराध के मामले में नाबालिग से रेप दोषी को उम्र कैद की फांसी की सज़ा होगी, ये कानून है। पहले रेप की धारा तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ छिहत्तर थी, अब धारा तिरसठ उनसत्तर होगी। हत्या की धारा तीन सौ दो थी, अब ये एक सौ एक होगी। ठीक है, गैंग रेप के दोषी को बीस साल तक की सज़ा या ज़िंदा रहने तक जेल की सज़ा होगी। मॉब लिंचिंग में फांसी की सज़ा होगी। एक्सीडेंट के मामले, वाहन से किसी के घायल होने पर ड्राइवर अगर पीड़ित को पुलिस स्टेशन या अस्पताल ले जाता तो उसे कम सज़ा दी जाएगी। इसी को लेकर विरोध किया था ड्राइवर ने, आपको पता होगा। हिट एंड रन केस में दस साल की सज़ा मिलेगी। स्नैचिंग के लिए कानून नहीं है, अब कानून बन गया है। सिर पर लाठी मारने वाले पर अभी सामान्य झगड़े की धारा लगती है, अब विक्टिम के ब्रेन डेड की स्थिति में दोषी को दस साल की सज़ा मिलेगी। दूसरा देखें, दूसरी तरफ ये ट्रायल के मामले में अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने पर पुलिस को उसके उसके परिवार को जानकारी देनी होगी। पहले ये नहीं था, अब किसी को गिरफ्तार करें परिवार को जानकारी देनी होगी। किसी भी केस में नब्बे दिनों में क्या हुआ इसकी जानकारी पुलिस को विक्टिम को देनी होगी, विक्टिम को देगी पुलिस, विक्टिम को देगी। अगर आरोपी नब्बे दिनों के भीतर कोर्ट के सामने पेश नहीं होता तो उसकी गैर मौजूदगी में भी ट्रायल होगा। गंभीर मामलों में आधी सज़ा काटने के बाद रिहाई मिल सकती है। अब ट्रायल कोर्ट को फैसला अधिकतम तीन साल में देना होगा। मुकदमा समाप्त होने के बाद जज को तैंतालीस दिनों में फैसला देना होगा। फैसले के सात दिन के भीतर सज़ा सुनानी होगी। दया की याचिका दोषी दोषी ही कर सकता है। अभी एनजीओ या कोई संस्थान या दया याचिकाएं दाखिल करता था, अब दोषी खुद करेगा। ठीक है, और बात करें, ये पहले 1860 में बना था पहला ये ये कानून जो है अठारह सौ साठ में बने इंडियन पिनल कोड की जगह अब भारतीय न्याय संहिता 2023 होगा। और अठारह में बने सीआरपीसी की जगह अब भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता होगा। और अठारह में बना इंडियन एविडेंस कोड की जगह अब भारतीय साक्ष्य संहिता होगा 2023। तो ये संशोधन हुए हैं नए आपराधिक कानूनों के तहत, तो जिसकी तारीफ़ की है chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार।